नमस्कार दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चानल दफरिंगो पर दोस्तों यू तो आपने कई यूनिक वहिकल्स देखे ही होंगे पर क्या आपने कभी लेगो के पीसिस से बनी कार देखी है या फिर एक ऐसी रेजिडेंशियल बस जो एक महल जितनी लक आज हम आप सभी को कुछ ऐसे अतरंगी वहिकल्स दिखाने वाले हैं जो इतने अनोखे हैं कि आप सभी इनके दीवाने हो जाएंगे तो हर बार की तरह इस वीडियो को 10,000 लाइक्स तक पहुंचा कर अपना प्यार हम तक जरूर पहुंचाईए चलिए अब चलते हैं आज क पुल एक ट्रांस्फॉरमर जैसा ही लगता है पर ये बात मानने वाली है कि ये ट्रांस्फॉरमर पलक जबकते ही एक कार में ट्रांस्पॉरम हो जाता है जो चल भी सकती है इस कार में दो लोगों के बैठने की जग़ भी मौजूद है इस रोमट वहिकल को जपान के कुछ एंजिनियर्स ने तैयार करा है और यह आपको सर्प्राइज करने में कोई कसर नहीं छोड़ता। दोस्तों मिल ये दुनिया की सबसे स्ट्रॉंगेस्ट कार से जो लगबग बुलेट प्रूफ कही जा सकती है। टेकसस आर्मरिंग कॉर्परेशन में बनी इस कस्टम मर्सेडीस बेंज को टेस्ट करने के लिए इस कंपनी के CEO ने एक ऐसा काम किया जो कोई नहीं सोचेगा। ये इस कार में बैठ कर और फिर एक इंपलॉई को AK-47 से इसके विंडशील्ड पर शूट करने को बोला। और सबसे हैरानी की बात तो ये रही कि उनका बाल भी पाका नहीं हुआ क्योंकि इस गाड़ी ने सारी बुलेट्स जेल ली। तो दोस्तों आपका इस जबरदस्त गाड़ी के बारे में क्या कहना है कमेंच के माध्यम से हमें जरूर बताएं। दोस्तों आपने बुगाटी की किरौन गाड़ी तो देखी ही होगी। ये है उसकी फुल टाइम रेप्लिका जो की लेगो के पीसिस को जोड़ कर बनाई गई है। इस कार को बनाने में करीब 10 लाख लेगो पीसिस का इस्तमाल हुआ है और इसे लेगो कमपनी ने खुद बनाया था। ये पहली ऐसी गाड़ी है जो पूरी तरह से लेगो पीसिस से बने होने के बाबजूद नॉर्मल गाड़ियों की तरह चलती भी है। इस गाड़ी की दोस्तों पेश है आपके सामने एलीजियम फ्यूरियों नाम की ये आरवी जो किसी महल से कम नहीं है। इस कमाल की आरवी में तीन जायन टीवी लगे हुए हैं और इसकी रूफ पर मौजूद है एक होट टब जिसमें आप रिलाक्स करते हुए सीनरी का आनंद भी ले सकते ह इसके साथ ही इस आरवी के साथ आपको मिलता है अपना परसनल टू सीटर मिनी हेलिकॉप्टर जो आप इस पर लाइन भी कर सकते हैं इस आरवी के अंदर बेडरूम से लेकर कीचन तक सारी फिसिलिटीज मौजूद हैं हाला कि ये वहिकल अभी सेल के लिए उपलब्द नही है पर इसकी कियमत की बात करी जाए तो वो 17 करोड के करीब है दोस्तों ये है बलड हाउंग सूपर सॉनिक कार जो दुनिया की सबसे फास्ट कार है इस कार को बनाने में करीब 12 साल का समय भी लग गया इस कार का कॉंसेप्ट 2007 में शुरू हुआ था और इसका मकसद सारे लैं वहिकल ने बनाए थे और ये उसमें काम्याब भी रही सबसे हैरानी की बात तो ये है कि ये सूपर सॉनिक कार केवल साड़े तीन सेकंड्स में ही एक मील की दूरी तै कर लेती है और अपने जेट इंजन रॉकेट बूस्टर के जरिए ये गाड़ी 1600 किलोमीटर की रफ्तार तक पहुंच जाती है तो दोस्तों ये थे आज की वीडियो के कुछ अतरंगी वहिकल्स चिनोंने आपको चौंका तो जरूर दिया ही होगा अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई और आप आगे भी ऐसी ही कमाल की वीडियो हमारे चैनल पर देखना चाते हैं तो आज ही हमारे चैनल दफरिंगो को सबस्क्राइब करके साथ में बनी बेल बटन को भी जरूर दबाएं मिलते हैं आप सभी से हमारी अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद